नमस्कार दोस्तों मैं हूँ खुश्बु सिंग और बहुत स्वागत बहुत अभी नन्यन करती हूँ आप सब का जोतिस ज्यान में कैसे हैं मेरी भाईयों कैसी हैं मेरी बहनों मेरी कमेंट सेक्षन में जै माता दी हर हर महादयों अवश्य लेखिया अपनी खैर यह अवश्य बताएं आज बात करने चारी हो कि क्या आपका पढ़ Teil आकी एक भी नहीं सूनता मांता है आप से प्यार करता है कोई दूसरी और का चखकर नहीं है कोई सौदन के चकष़ नहीं है आपको नामाइचे भेज़ लिया इसा आपको सतान ही रहा है अब बस आपकी बाता नहीं सुना जो कहते हैं बस ऐसी बातों क्एकरा अपने मर्जीका करता है kis también मा अपनी माय को सुनता है आपनी बहन का पोन करके अपनी बैंच किस तो समर्ख लीक हैं वह दो रहा है कि और सुन kita बताओं कि कोई वर्षी करह नहीं, कोई टोटका नहीं, बड़ा छोटा सा उपाई है, लेकिन इस उपाई का एक सर्थ है इस उपाई को संपूर्णफ होने में, कि इससे चर्चा आप किसी से न करें, जैसे ही हम कुछ बोल देते हैं, तो कोई टोटका, कोई उपाई ऐसा होता कि मैंने किया है, फिर खत्म हो जाएगा यहां से यह उपाई, क्योंकि बड़ा समाने सा टोटका है, लेकिन अधबूत है, एक नहीं दो उपाई बताओंगी, जिससे पती हर वो बात माने का आपका, और मानने लाइक बात मनवाईएगा, पिलको और मानिये बात मत एक पती के सरके बीचों बीच से यहां से कुछ बालों को केंची से काट लेनी है, अब यह तो आपको बड़ी चतूराई से करनी है, क्योंकि इसमें मैं आफकी कोई और हेलफ नहीं कर सकती, कैसे करनी हैं, 12 बजे रात को 12 से ना ज़ादा, 12 से ना कम, जोते हैं सास्तरे में ह तो आप कमेंट्स में लिखते हैं, लाल वस्तर पहन सकते हैं, पीला वस्तर नहीं है, कोई और रंका चैन कर सकते हैं, जब हम पीला वस्तर पहनते हैं, तब हम गुरू को अपनी और बहुत तेजी से आकरशित करते हैं, अपनी सरीर के और, हमारे सरीर के जिस भाग में पीला व करते हैं तो ग्रहों की बड़ी भूमिका होती इन रंगों की पीछी टाइम की बात करें तो हर समय समय पर ग्रह बदलते हैं इसी लिए जब भी कोई आपको कोई उपाय बताए तो बहुत ध्यान से सुनियों और उसका विकल्प मट ढूड़िये बारा बजे रात को पती के सर का बाव थोड़ा सा कैंची से मैंने कहा अब आप ना कहें मैं ब्लेट से काट सकती हूं क्या मैं चाकू से काट सकती हूं क्या चाकू मंगल का सूचक होता है चाकू केदू का सूचक होता है मैंने कहा कैंची से काटनी है कैंची में दो फलक होते हैं चाकू में एक होते हैं ब्लेट में कोई फलक नहीं होता इसी लिए इस उपाय को आप दिहान से सुने कि कि किसी भी रात किसी भी दिन की रात सोम वार से सनी वार से रवी वार यहां बाल के कुछ बाल को आपको कैंजी के दो फलक से ऐसे काट लेनी है और चुप चाप से उसको मोड़कर अपने पास रख लेनी है आपको अगले दिन से वोच करना है, आपको छोटी-छोटी बाते मनवानी हैं पती से, बिल्कुल जायस घर वाली छोटी बाते आप मनवा कर देखें, क्या बात मानने लगा, आपको लगा कि बात तो मानने लगा, लेकिन दो-चार बाते मानता है, फिर एक बात नहीं मानता है मैं चाहती हूँ पूरी तरह से मेरी पुठी में हूँ, जैसे सब लोग कैसे अपने अपने पती से सब चीज मनवाते हैं, मैं नहीं मनवा पारी हूँ, बिल्कुल मुठी में लिना है, तब जाकर उन बालों को आप जला दें, जला कर जमीन पर रख दें, और अपने दाहिने पैर से उसे पुचल दे, रगड़ दे, एक नहीं, सो नहीं, एक हजार प्रतिशक आपका पती केवल और केवल आपकी बात मानने प्रारंब कर देगा उसी दिन से, यदि जलाने से पहले बाल आपने रखा और पती बात मानने लगें, तो उस बाल को सदा सरवदाब आपने पास कहीं रख लेजे, किसी पर्स में रख लेजे, सजोरी में रख लेजे, अपनी कोई फेवरिट बूक है, उसमें रख देजे, किसी लिफापर ने डाल कर, उसे आप अपने कब्जे में कर लिया, यह थि एक उपाय, दूसरी उपाय बताते तो, दोनों कारगर हैं, सफल ह बहुत अच्छी उपाय बता रहे हूं बुद्धो वार के दिन या सनी वार के दिन यही दो दिन विकल्प है आप एक दुर्वा घास तोड़ ले दूब घास तोड़ ले पूरब दिशा की ओर सर कर ले सामने पुर्व हो दूब घास को अपने दादों तले रखे तीन बार का काते मिया भ्यां पिर बंदूसरें जगह सेंगे और दीसरें जगह तीनों वार अपने पती का नाम ले और कुछ ना बोले जाओ मैरी कोनी बात मानने लगे तेड भ्या से भरत के आपकोल अपने नाम ले यहां तक कि यह जो दूब घास का उपाय मैंने बताया या आप अपने घर के किसी अन्य शडश्य को भी अधि आपका बेटा भी आपकी बात नहीं सुन रहा है यह सास सुनते हैं बिल्कुल विप्रिट करते हैं तो आप उनका नाम लेकर भी दुरवागास को बुद्धवार के दिन तीन बार अपने दातों से काटी हैं आपकी दातों से होकर जो भी जुबान से बात मिखलेगी हर हाल में उन्हें स्विगार्फ होगी अब शिकरेगे उपाएं अपना लुबहों मेरे कमेंट सेक्षिन में अब अस्टे साजा करें बहुत बहुत धन्यवाद